हेलो एवरीवन, मैं हूं Rohit chouhan और स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में, जहां पर आज हम बात करने वाले हैं Hyundai Exter CNG और Mahindra Thar 5 door के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं Hyundai Exter CNG के बारे में। तो Hyundai Exter CNG के अंदर क्या हुआ है कि इस गाड़ी के अंदर अब डुअल सिलेंडर आ चुके हैं। तो डुअल सिलेंडर होने से जो इस गाड़ी का Boot Space है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाएगा, जो कि टाटा पंच और टाटा की सभी गाड़ियों के अंदर आता है, जो कि CNG में आती है। पंच से यह गाड़ी बेटर भी हो जाएगी क्योंकि यहाँ पर 4 सिलेंडर इंजन है और वहाँ पर 3 सिलेंडर इंजन है। बस ये गाड़ी एक चीज़ के लिए पीछे थी जो था Boot Space, अब वो भी इस गाड़ी के अंदर अच्छा खासा हो चुका है। तीन वेरिएंट के अंदर आपको Exter CNG देखने को मिलेगी, एस, एस एक्स और एस एक्स नाइट एडिशन। कीमत की बात करते हैं तो सबसे पहले मैं आपको इसमें सात हज़ार रुपये का अंतर आया है तीनों ही वेरिएंट के अंदर। इस वेरिएंट के अंदर आठ लाख तिरालीस हज़ार रुपये पुराना वाला एक शोरूम प्राइस है, नई वाली आपको पड़ेगी आठ लाख पचास हज़ार रुपये की एक शोरूम कीमत में। एस एक्स वेरिएंट की बात करें तो वो नौ लाख सोलह हज़ार रुपये की थी, अब आपको पड़ेगी नौ लाख तेईस हज़ार रुपये की एक शोरूम कीमत में। और आपका जो एस एक्स नाइट एडिशन है वो तो वही नौ लाख अड़तीस हज़ार रुपये की प्राइस से स्टार्ट होता ही है। इस गाड़ी के अंदर वही 1.2 लीटर का 4 सिलेंडर पेट्रोल इंजन देखने को मिलेगा, जिसमें आपको 69 PS की पावर और 95 NM का टॉर्क मिल जाएगा। ठीक है, 4 सिलेंडर इंजन है, अच्छी खासी ये गाड़ी बन जाएगी अगर इसका जो Boot Space है वो अच्छा आपको मिल जाएगा। तो ओवरऑल जो इस गाड़ी की चीज़ें है वो और ज़्यादा अच्छी हो चुकी है, क्योंकि यहाँ पर Boot Space आपको अच्छा इस गाड़ी के अंदर अब मिलने लगा है। तो ये थी पहली न्यूज़। तो फाइनली अब हम बात करते हैं Mahindra Thar 5 door के बारे में, जिसकी जो फोटोज़ वगैरह है वो लीक हो चुकी है और इसके अंदर ऐसी ऐसी चीज़ें आने वाली है जो कि किसी ने मतलब एक्सपेक्ट भी नहीं किया था। सबसे पहले फ्रंट से शुरुआत करेंगे तो इस गाड़ी के अंदर एक कम्प्लीटली नई ग्रिल देखने को मिलेगी, जिसमें आपको नए डिज़ाइन एलिमेंट्स देखने को मिल जाएंगे। हेडलाइट में आप देखेंगे तो इस गाड़ी के अंदर आपको राउंडेड शेप में वही हेडलाइट देखने को मिलेंगे, लेकिन अब इस गाड़ी के अंदर आपको एलईडी हेडलैम्प देखने को मिलेंगे जो कि पहले नहीं आया करते थे। उसके बाद इसके अंदर आपको डीआरएल भी देखने को मिलेंगे। जो चीज़ आप आफ्टर मार्केट कराते थे थार के अंदर, वो अब आपको आफ्टर मार्केट नहीं करानी पड़ेगी। बम्पर की बात करें तो आपको वही जो पुरानी मतलब थार के साथ में लॉन्च हुआ था सिल्वर कलर का बम्पर, वही देखने को मिलेगा। फॉग लैम्प वगैरह यहाँ पर आ रहे हैं। इस गाड़ी के अंदर ऊपर की तरफ अगर आप देखेंगे तो इस गाड़ी के अंदर एडास का रेडार या कैमरा टाइप कुछ लग रहा है, तो हो सकता है कि Thar 5 door के अंदर अब आपको एडास भी मिल जाए। ओवरऑल जो इस गाड़ी का फ्रंट लुक है देखने में काफ़ी बढ़िया सा हो चुका है। साइड लुक की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको इस गाड़ी के अंदर एक नया अलॉय व्हील का डिज़ाइन देखने को मिलेगा जो कि काफ़ी बढ़िया सा लग रहा है। और अगर बात करें इस गाड़ी के ओआरवीएम की तो उस पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको 360 डिग्री कैमरा देखने को मिलेगा। इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल फोल्डेबल ओआरवीएम भी इस गाड़ी के अंदर आ आ सकता है, तो वो भी एक अच्छी बात हो जाएगी। बाकी जो 5 डोर थार है उसकी ओवरऑल लुक काफ़ी बढ़िया सी लग रही है, मतलब इस स्पाइस शॉट के अंदर काफ़ी बढ़िया सी लुक इस गाड़ी की लग रही है। और रियर का आप क्वार्टर ग्लास है वो भी देख सकते हैं, उस थोड़ा सा बेंट टाइप का डिज़ाइन एलिमेंट उसके अंदर दिया गया है। ओवरऑल जो थार है वो मतलब काफ़ी बढ़िया से पैकेज के साथ में आपको देखने को मिलेगी। फीचर भी इसमें एक से एक आने वाले हैं। ऊपर की तरफ आप पीछे के डोर देख सकते हैं, उसमें आपको आ, मतलब थोड़ा सा मेटल पार्ट देखने को मिलेगा। और इंटीरियर की बात करें तो इंटीरियर में भी आपको इस गाड़ी के अंदर एक से एक फीचर देखने को मिलेंगे। जैसे इस गाड़ी के अंदर टेन पॉइंट टू फाइव इंचेस का इंफोटेनमेंट स्क्रीन देखने को मिलेगी, डुअल जोन एसी मिल जाएगा, उसके बाद इस गाड़ी के अंदर छः एयरबैग हो सकता है कि छः एयरबैग आने वाले हों। बाकी इंटीरियर आप देख सकते हैं, इस लीक के अंदर आपको मतलब पूरा लाइट कलर में इंटीरियर देखने को मिलेगा। और इस गाड़ी के अंदर एक सबसे बड़ी चीज़ आपने अगर नोटिस की होगी तो इस गाड़ी के अंदर आपको सनरूफ मिलने वाला है। मतलब वो सनरूफ आप देख सकते हैं स्पाइस शॉट के अंदर वो छोटी साइज़ का नहीं, बड़ा सा सनरूफ देखने में लग रहा है। और मतलब इंटीरियर है उसकी वाइट थीम है, जो कि X U V seven double O वगैरह के अंदर आती है। स्टीयरिंग व्हील भी आपको इस गाड़ी के अंदर X U V seven double O वाला देखने को मिलेगा। आर्मरेस्ट इस गाड़ी के अंदर अब आ चुका है, रियर में एसी वेंट भी इसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद एडास के फीचर, थ्री सिक्सटी कैमरा भी आपको इस गाड़ी के अंदर देखने को मिलेगा। तो उस हिसाब से यहाँ पर जो फीचर्स है वो काफ़ी ज़्यादा इस गाड़ी के अंदर मिल जाते हैं। और बाकी अगर मैं फ़ीचर्स की बात करूँ तो एलईडी में आपको हेडलैम्प्स मिल जाएंगे, एडास भी इसमें आ सकता है। तो इंजन इस गाड़ी के अंदर सेम देखने को मिलेंगे। अभी four by two rear wheel drive five door Thar का कुछ कंफर्म नहीं है, हो सकता है फोर बाई टू आई ही ना। बाकी सनरूफ आपको बड़ा सा मिल जाएगा। इंटीरियर में light colour light colour spice shot के अंदर देखने को मिल रहे हैं और आर्मरेस्ट वगैरह सारी चीज़ें मिल जाएगी। प्राइसिंग की बात करें तो थार 5 डोर की जो प्राइसिंग है वो मुझे लगता है कि सत्रह लाख से पच्चीस लाख रुपए तक जाएगी। मैंने पूछा था कहीं तो पच्चीस लाख रुपए तक की प्राइसिंग मुझे बताइए। और अगर बात करें इसके लॉन्च इवेंट की तो ये गाड़ी आपको पंद्रह से बीस तारीख तक, मतलब पंद्रह से बीस अगस्त तक ये गाड़ी लॉन्च होने की पूरी पूरी संभावना है। और फीचर वगैरह को देखते हुए ये गाड़ी पूरा जो है मार्केट हिलाने वाली है। जो लोग स्कॉर्पियो ले रहे थे, X U V seven double O ले रहे थे, वो सब थार की ओर शिफ्ट होंगे। और कहीं ना कहीं इसका इसकी जो प्राइसिंग है वो स्कॉर्पियो से थोड़ी सी कम रखी जाएगी। और इस गाड़ी के अंदर ऐसे ऐसे फीचर आने वाले हैं जो कि स्कॉर्पियो एन तक के अंदर नहीं आते हैं। प्लेटफॉर्म वगैरह भी आपको अच्छा खासा देखने को मिलेगा। सेफ्टी भी आपको नई थार के अंदर अच्छी मिलेगी। सिक्स एयरबैग, ई एस सी भी हो सकता है इस गाड़ी के अंदर आ जाए। उन सब मामलों में भी अब जो थार है वो आपको अच्छी खासी मिल जाएगी। ओवरऑल जो फीचर्स की कमी थार के अंदर थी, जो डोर्स की कमी थी, वो सारी महिंद्रा ने यहाँ पर पूरी कर दी है। 2.2 लीटर का डीजल इंजन, 2 लीटर का एमस्टेलियन पेट्रोल इंजन देखने को मिलेगा। और फोर बाई फोर के अंदर तो थार मोस्ट कैपेबल गाड़ी तो है ही सही। बाकी सारी चीज़ों में थार नंबर वन हो जाएगी। मतलब डेली लाइफ के लिए भी ये थार अच्छी हो जाएगी। मतलब जिन लोगों को पहले अनकंफर्टेबल लगती थी थार, अब उन लोगों के लिए भी कंफर्टेबल गाड़ी थार बन जाएगी। तो लोगों के लिए एक फोर बाई फोर गाड़ी का शौक भी साथ में हो जाएगा और उनकी गाड़ी मतलब डेली लाइफ की गाड़ी भी दोनों ही साथ में हो जाएगी। फीचर मैंने आप सभी को बता दिए। सनरूफ आप नोटिस करना फोटो के अंदर, अगर मैं जूम करके दिखाऊं तो आपको इस गाड़ी के अंदर जो है काफ़ी बड़ा सा बड़ा सा सनरूफ देखने को मिलेगा, जो कि बढ़िया सी बात हो जाएगी क्योंकि इस सेगमेंट की किसी भी गाड़ी के अंदर सनरूफ आता ही नहीं है। ठीक है, तो यही थी आज की एक शॉर्ट वीडियो। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कर देना और कमेंट में बताना कि आपको इस टाइप की वीडियोस अच्छी लगी या नहीं। ये मैंने एक एक्सपेरिमेंट टाइप वीडियो बनाई है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.